आप सभी को मेरा प्यार भारा नमस्ते छोटों को बहुत बहुत आशेवाद एक परिशानी जो मुझे आजकल नियूस देखकर हो रही है मैं सोच रही थी आपके साथ में शेयर करूँ शायद आप भी दुखी हो रहे हो उस जीश से क्योंकि वो सबकी कॉमन परिशानी है हम सबने महावारत के युद में देखा था भी मन्यों को किस तरह से ये आतताईयों ने उस समय के आतताईयों ने विरोधियों ने जो युद्धा कहते थे अपने आपको मिलकर घेर कर उस बालक की हद्या की नहत्य बालक की आज भी इस समय में जादा परिवड़तन नहीं हुआ है आज भी मोदी जी जो हमारे सबके आदर्श हैं दिन रात महनत कर रहे हैं देश के लिए समाज के लिए लोगों की जनता की भलाई को के लिए उनको उनका इस तर गरीबी रेखा से उपर उठाने के लिए रात दिन मह जाल साजी में देश को लूटने में वो सब एक हो गए आपने कैस सोचा है कभी 150 करोड की एक कोठी चार लाक में कैसे मिल जाएंगी किसी को इसी तरह से मिल लिया और वो ही सबसे जाता शोर मचा रहा है जनता इतनी भोली है उनको कुछ समझ में नहीं आता वो 200-400 के पानी म में और बस में उसी में कुछ हो जाती है उन्हें कोई फरक ने बढ़ता कि देश के लिए कौन क्या कर रहा है लेकिन मेरे जैसे आपके जैसे बहुत सारे समर्तक हैं जो हम रात दिन प्राथना तो करते ही हैं इश्वर से कि मोदी जी को लंबी उम्र देश की सेवा करने के ल आपको एक होना पड़ेगा तभी इन सबसे लोहा ले पाएंगे नहीं तो एतिहास अपने आपको दोराएगा प्रतिविराज चोहान हो चोहावी मन्य हो इन दोनों को ऐसे ही लोगों ने घेर कर मार दिया ता जिसे हमारे एतिहास पलट लिया था मैं आप सबसे आशा करते ह आप सब इन भातों का दिहान दे और एकत रहूं मोदी जी को और देश के लिए कुछ काम करने के लिए देश की सेवा करने के लिए आप सब का भद्वा धन्यवाद मुझे सुनने के लिए सुमन गुपता नमस्कार दर्शको अब इस दीदी ने जो बोला उसके उपर गावर करो डीटेल में सुनो उनको उनकी बाते समझ लो जो वो बोल रही है बिल्कुल सच है हम लोग सिर्फ कंप्लेंट ही कर सकते हैं ये कम है ये महेंगा हुआ ये ऐसा हुआ वो ऐसा हुआ अरे चोटी-चोटी बातों पर ध्यान मत देना यू लुक अट लार्जर इंट्रेस्ट मोदी जी के इतने बड़े बड़े प्लान है कितने सुविधा हो रही है कितना प्रोग्रेस हो रहा है सारे विशो में अपना नाम कितना बड़ा हो रहा है कितना हमारे देश को सनमान मिल रहा है वो देखो आप बोलेंगे सन्मान से पेट भरता है क्या नहीं आइसा नहीं है हमारा भारत जब उच्छे पादान पे जाएगा तो अपने आप सबसुधर जाएगा अरे अच्छे लोगों को एक चांस तो दो प्रूव करने का बुरे लोगों का तो काम ही है न वो अच्छा कुछ करने ही सकते है सिर्फ मोजी जी पे उंगली उठा दे है तो हमें ये नहीं करना चे ऐसा नहीं करना चे उनका बाकी प्रोग्रेस देखो क्या क्या किया है वाट ही इस केपेबल ओफ यू ट्रस्ट हिम ट्रस्ट हिस केपेबिलिटी और आवाज उठाओ आप कैसे आवाज उठाएंगे नारा नहीं देना है हमें हमें नारा दे के कुछ नहीं होने वाला है हमें मोदी जी को मोदी जी के पार्टी को वोट देना है वो ही हमारा नारा होगा मोदी जी को वोट देना है उसे पूरा चांस देना है जो भी करना चाहते है चाहो जैसे अपने बच्चों को करते है बच्चा अगर होनार है वीक है तो उसे strong बनाने की कोशिश करते है और जबी बच्चा strong है और उसके आखों में बड़े बड़े सपने है तो मापप उसे क्या करते है पैसा नहीं है दाल, चावल, सब महेंगी है करके उसको उसका प्रोग्रेस रोपते हैं हम नहीं मापप क्या करते है कहीं से लोन लेते हैं कहीं से करजा उठाते हैं पर बच्चे को अच्छा भविष्य देते हैं ऐसे ही करना चाहिए, मोदी जी भारत का बच्चा है, वो होनहार है, उसके आखों में बड़े बड़े सपने हैं, और खुद के लिए नहीं, जनता के लिए, सारे देश के लिए, तो हमारा कर्तव है, हम उनसे उनके आख, आवाज में आवाज मिलाएं, उनके सपने अपने वो ही हमारा कर्तव्य है, वो ही हमारा कर्तव्य है, आप न भूले, और कौन वोट देने को जाएगा ये पॉलिटिक्स, ऐसा ऐसा बैट, बोलके घर में वोट के दिन, वोटिं के दिन, घर में बैटने वाले लोग है, नहीं है, नहीं ऐसा करना है, हमारा हक बजाना है, हमार 18, we have to vote, we have a right to vote, so वो उसको आप अच्छी तरह से इस्तमाल किजिए, और जो योग्य आदमी है, जो भारत के लिए कुछ भी करने के लिए तयार है, जिसे कोई भी वेस्टेड इंट्रेस्ट नहीं है, ऐसे आदमी को वोट तो, ऐसे आदमी की पक्ष को वोट तो, ये मैडम जी ने जो बोला, सव टका सच है, सव टका, हमें अपना कर्तव निभाना है, हमें वोट देना है, और हमें योग्य व्यक्ति को ही वोट देना है, अगर तुम अच्छा भविश्यकाल चाहते हो, हम तो नहीं रहेंगे, हमारे बच्चों के लिए, आने वाली पीडी क अगर आप अच्छा भविश्य चाहते हूं, तो अच्छे आदमे को वोट दो, सच्चे आदमे को वोट दो, अपना राइट है वो, वोट देना अपना राइट है, और हमें राइट दिया है, वो बजाना हर एक का कर्तव्य है, हर एक राइट के पीछे एक कर्तव होता है हमारा कर्तव है कि हमें जो हक दिया गया है उसका पालन करे और आख कान सब खोल के पूरी तरह से नजरिया देख के फिर वोट करे नमस्कार